दोस्तों, इस पौधे को आपने पहचान लिया होगा। इसके डाल, पत्ते, फूल, फल सभी हमारे ज़िंदगी के लिए उपयोगी हैं। और आज हम हैं सरसों के खेत में। नमस्कार दोस्तों, आज जानेंगे कि सरसों के पत्ते, फूल, फल के क्या-क्या उपयोग हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि प्रायः ये हमारे भारत में सभी जगह उगाए जाते हैं सर्दी के मौसम में सरसों, और इनके इन पत्तों से हमारे घरों में सब्जी बनाई जाती है। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है, रोटी के साथ खाया जाता है। कभी ना कभी आपने भी खाया होगा। इन पत्तों से सब्जी बनाकर रोटी के साथ खाएँ। और उसके बाद जब ये इस तरह से फूल जाते हैं और इनमें फलियां आ जाती हैं, कुछ दिनों बाद ये फलियां सूख जाएंगी और इनमें काले-काले या पीले-पीले दो तरह की सरसों आते हैं। कुछ में पीले-पीले सरसों आते हैं, कुछ में काले कलर के सरसों आते हैं। और इन सरसों से बनता है तेल। और भी इसके दाने के उपयोग करते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि उसे फ्राई करने में हम उपयोग में लाते हैं। कभी चटनी बनानी हो या सांभर बनाना हो, पोहे में भी हम इसका फ्राई डालते हैं। कई लोग दाल भी इससे फ्राई करते हैं। सरसों का फ्राई बहुत से लोगों को पसंद आता है। इनके दानों से दोस्तों सरसों का तेल निकाला जाता है और आपको पता ही है कि सरसों का तेल कितना उपयोगी होता है। लगभग लगभग घरों में सरसों के तेल ही उपयोग में लाए जाते हैं। सरसों के तेल से सर्दी जुकाम में राहत तो मिलती ही है। तेल को और भी कई उपयोग में लाए जाते हैं। खाने के लिए तो हम सरसों का तेल उपयोग करते हैं। दोस्तों, सर्दी जुकाम के लिए सरसों के तेल में कुछ कलियां लहसुन को मिलाकर गर्म कर लें और छाती व गले में मालिश करें। सर्दी खांसी से पूरी तरह आराम मिलेगा। यह सभी के द्वारा आजमाया हुआ नुस्खा है। इसके अलावा गर्म पानी में सरसों का तेल और अजवाइन मिलाकर अच्छी तरह से उबाल लें और भाप लें। इससे छाती का कफ पिघल जाएगा और पूरी तरह से आराम मिलेगा। नाक में कुछ बूंदें सरसों का तेल डालें, आप पूरी तरह से एलर्जी से बचे रहेंगे। कान में अगर दर्द है या इन्फेक्शन है तो दो बूंद कान में सरसों का तेल डालने से दर्द और इन्फेक्शन पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, आपने देखा होगा कि सरसों के तेल में सेंधा नमक मिलाकर दांतों की और मसूड़ों की भी मालिश की जाती है। इससे आपके दांत और मसूड़े पूरी तरह से मजबूत हो जाएंगे और दांतों में चमक भी आएगी और उनका जो पीलापन है वह भी पूरी तरह से दूर हो जाएगा।
सरसों के तेल से मालिश हर किसी ने करवाया होगा। हमारे यहाँ तो नवजात बच्चे की भी मालिश सरसों के तेल से किया जाता है, क्योंकि यह पूरी तरह से सुरक्षित है और ये दर्द निवारक तेल है। अगर कहीं दर्द है तो वहाँ सरसों के ही तेल से मालिश की जाती है। सरसों का तेल इतना उपयोगी है कि अगर आप लगातार सरसों का तेल ही सेवन करते हैं तो आपके जो डाइजेस्ट सिस्टम है, जो आपकी पाचन क्रिया है, वो पूरी तरह से ठीक रहेगी। दोस्तों, बहुत सारे लोग सरसों के तेल को ही उपयोग में लाते हैं, ना कि रिफाइंड तेल को लाते हैं। यह बहुत ही उपयोगी और बहुत ही लाभकारी तेल है। इसे निसंदेह बच्चों को, बड़ों को, सभी को, बुजुर्गों को भी इससे स्वास्थ्य लाभ होगी। बुजुर्गों की मालिश सरसों के तेल से करें, उनको पूरी तरह से लाभ होगा। दोस्तों, क्योंकि सरसों के तो बहुत सारे उपयोग हैं, लेकिन आज मैं सरसों के बारे में इतना ही उपयोग बता रही हूँ। धन्यवाद।